समस्या शिक्षा पोर्टल में एक समस्या अक्सर आती है कि छात्र की जो सामान्य जानकारियाँ हैं, जैसे छात्र का नाम, माता-पिता का नाम, जेंडर, डेट ऑफ बर्थ, इस प्रकार की जो सामान्य जानकारियाँ हैं वो त्रुटिपूर्ण अंकित होती है। अब समझ में नहीं आता कि इन जानकारियों को कैसे सुधारें। अब इसमें बता दें कि जो शिक्षा पोर्टल है वो समग्र पोर्टल से अटैच होता है, अर्थात समग्र पोर्टल में जो जानकारी दर्ज होती है परिवार आईडी में, वही जानकारी शिक्षा पोर्टल पर भी प्रदर्शित होती है। अब यदि शिक्षा पोर्टल में छात्र की किसी भी प्रकार की त्रुटिपूर्ण जानकारियों में सुधार करना है तो इसके लिए समग्र पोर्टल पर सबसे पहले आपको सुधार करवाना होगा और समग्र पोर्टल पर जो सुधार होता है वो पंचायत के माध्यम से होता है। जब त्रुटिपूर्ण जानकारी समग्र पोर्टल पर सुधार कर ली जाए, इसके उपरांत हम शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो त्रुटिपूर्ण जानकारियां हैं इन्हें सुधार सकते हैं। जैसे एक एग्जाम्पल हम देखें, यहाँ पर एक छात्र है रोहित जंघेला। अब इसका जो सरनेम है इसमें वर्मा होना चाहिए। अब इसकी आईडी हम सर्च कर लेते हैं समग्र पोर्टल पर कि समग्र पोर्टल पर छात्र का जो नाम है वो क्या शो हो रहा है। तो हम सदस्य आईडी से इसकी जानकारी चेक कर लेते हैं और यहाँ पर छात्र की जो आईडी है ट्रिपल एस एम आईडी, इसे पेस्ट करते हैं, कैप्चा कोड फिल करते हैं और इसके उपरांत परिवार की जानकारी देखें इस ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। जैसे हम क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो समग्र आईडी हमने फिल किया है छात्र की, आप देख सकते हैं नौ सौ बासठ लास्ट में है। इस आईडी में छात्र का नाम रोहित वर्मा लिखा हुआ है, जबकि शिक्षा पोर्टल में यदि हम देखें तो यहाँ पर रोहित जंघेला आ रहा है। तो अब चूंकि समग्र पोर्टल में जानकारी तो सुधार हो चुकी है, अब इसे हम शिक्षा पोर्टल पर बहुत ही आसानी से सुधार सकते हैं। इसके लिए शिक्षा पोर्टल पर आपको लॉगिन करना है। जैसे आप लॉगिन करेंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा, जहां एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा स्टूडेंट प्रोफाइल मैनेजमेंट का। सिंपली आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है और स्टूडेंट प्रोफाइल जो ऑप्शन दिया है इस पर क्लिक करके इसका जो थर्ड ऑप्शन है get updated profile of a student, इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एकेडमिक ईयर सेलेक्ट करने के लिए ऑप्शन आ जाएगा और यहाँ पर छात्र की जो समग्र आईडी है वो हमें फिल करना होगा। जैसे हमने समग्र आईडी फिल किया, इसके उपरांत get student details for Samagra इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। जैसे हमने क्लिक किया तो अब आप देखेंगे कि छात्र की जानकारी यहाँ पर ओपन हुई है, लेकिन यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि पहला जो बॉक्स है इसमें जो जानकारी शो हो रही है वो शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो जानकारी है वो प्रदर्शित हो रही है। जैसे आप देख सकते हैं बेसिक डिटेल्स फॉर शिक्षा, अर्थात शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो सामान्य जानकारी है वो यहाँ पर है। और यहाँ पर आप देखेंगे बेसिक डिटेल फ्रॉम समग्र, अर्थात यहाँ पर जो छात्र की जानकारी आ रही है वो समग्र पोर्टल की आ रही है। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि रोहित वर्मा लिखा हुआ है, जबकि शिक्षा पोर्टल पर रोहित जंघेला, और हमें रोहित वर्मा ही करना है। साथ में माता पिता का नाम भी त्रुटिपूर्ण है तो वो भी यहाँ पर सुधार हो चुका है समग्र पोर्टल पर।
अब यदि इसे हमें शिक्षा पोर्टल पर अपडेट करना है तो सिंपली अपडेट स्टूडेंट डिटेल इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे हम इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, छात्र की जो त्रुटिपूर्ण जानकारी है वो शिक्षा पोर्टल पर भी सुधार हो जाएगा इसका, जिसे आप रोल लिस्ट पर भी जाकर चेक कर सकते हैं। तो हम अपडेट स्टूडेंट डिटेल्स इस ऑप्शन पर क्लिक करते हैं। जैसे हमने क्लिक किया तो यहाँ पर एक मैसेज आएगा, स्टूडेंट प्रोफाइल अपडेटेड सक्सेसफुली, तो हमें इसे क्लोज कर देना है। अब हम चेक करते हैं कि जो जानकारी हमने इसमें अपडेट किया है वो सही में अपडेट हुई है या नहीं। तो इसके लिए हमें रोल लिस्ट पर जाना पड़ेगा। रोल लिस्ट पर जाने के लिए एडमिशन मैनेजमेंट इस ऑप्शन पर क्लिक करें और इसके पश्चात आप देखेंगे कि रोल लिस्ट का ऑप्शन आया हुआ है। इस ऑप्शन पर क्लिक करें, यहाँ से एकेडमिक ईयर सेलेक्ट कर लें और क्लास आप रहने दें, सभी बच्चों की जानकारी एक साथ चेक कर सकते हैं। व्यू एनरोल्ड स्टूडेंट इस ऑप्शन पर क्लिक कर दें। इसके पश्चात हम देखेंगे कि यहाँ पर सात नंबर पर जो छात्र आया हुआ था रोहित जंघेला यहाँ पर लिखा हुआ था, लेकिन अभी हमने अपडेट किया और तुरंत छात्र की जो त्रुटिपूर्ण जानकारी है वो अपडेट हो चुकी है। जैसे आप देखेंगे रोहित वर्मा और फादर्स नेम भी यहाँ पर वर्मा लिखा हुआ आ चुका है। तो इस प्रकार से छात्र की जो त्रुटिपूर्ण जानकारी है इनमें सुधार हम करवा सकते हैं। साथ ही आप देखेंगे कि बहुत सारे छात्रों के नाम के सामने फादर्स नेम नहीं आते हैं, तो ऐसे फादर्स नेम को भी अपडेट करने के लिए सबसे पहले समग्र पोर्टल पर छात्र की जो जानकारी है इसे अपडेट करना है। इसके उपरांत ही शिक्षा पोर्टल पर छात्र की जो त्रुटिपूर्ण जानकारी है वो अपडेट हो पाएगी। ये थी छात्र की त्रुटिपूर्ण जानकारियों को शिक्षा पोर्टल पर अपडेट करने संबंधी एक महत्वपूर्ण जानकारी। आशा है आप जानकारी समझ पाए होंगे। मिलते हैं कुछ इसी प्रकार की जानकारी के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।